ओके, तो नेक्स्ट हमारे पास टॉपिक जो है वो है हमारे पास open system and close system. तो ओपन सिस्टम और क्लोज सिस्टम क्या है इसको समझना है तो बहुत ही इजी है, इसमें बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट बात नहीं बोली गई है। तो हमारे पास क्या है, ओपन सिस्टम और क्लोज सिस्टम। जब भी हमारे पास एयर Refrigeration System में कूल एयर जो जाएगी वो अगर तो प्रोडक्ट के साथ टच में आ रही है, प्रोडक्ट का मतलब क्या है, मान लीजिए कि हमारे पास सब्जियां पड़ी हैं, वहां पे खाने पीने का सामान पड़ा है, तो हमने ठंडी ठंडी हवा उसके ऊपर से गुजार दी तो प्रोडक्ट के टच में आ रहा है। एक, एक तरीका तो ये है सिंपल सा, क्या तरीका है ये देखिए हमारे पास नेक्स्ट में देखते हैं। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि एयर जो आ रही है हमारे पास, यहां से मान लीजिए कि कूल एयर आई, एयर आई और यहां से हमने चैम्बर में से, किसी चैम्बर में से जहां पे हमने ठंडक करनी है वहां पे फ्रूट, सब्जी, यहाँ पे कुछ पड़ा है खाने पीने का सामान, तो इसके डायरेक्ट कांटेक्ट में आई और ये हवा यहाँ गई, ये डायरेक्ट कांटेक्ट। और दूसरा ये है कि ये पाइप के अंदर से जाए, यहाँ पाइप के अंदर से जाए और इस पाइप के अंदर से जब जाएगी तो डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं होगा, फिर भी ये कूलिंग करेगा। ऑब्वियसली थोड़ा सा पाइप्स में जो डिफरेंस रहेगा कि हमारे पास डायरेक्ट कांटेक्ट ना आने के कारण, लेकिन सब्जी फ्रूट वगैरह जो भी पड़ा है यहाँ पे पड़ा है, तो ये डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं आ रहे हैं। ये होता है हमारे पास ओपन सिस्टम और ये हमारे पास होता है close system, close system. Okay, तो हमारे पास इसमें थोड़ा सा लिख लें प्लीज इसको। ओपन सिस्टम क्या है, as the name indicates the cool air comes in direct contact with the refrigerated project, uh, product uh, stored in the cold chamber. तो cold chamber में हमने कोई प्रोडक्ट रखे हैं, डायरेक्ट कांटेक्ट में आएंगे। ओके, क्लोज सिस्टम में क्या है, the cool air passes through the pipes और pipe made into the coil placed in the chamber and extract heat from the cold chamber without coming in direct contact with the product stored. तो प्रोडक्ट स्टोर जो है उनके साथ बिल्कुल डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं होगा। तो ये हमारे पास क्लोज सिस्टम आता है। अब डिफरेंस थोड़ा सा लिख लें इसको प्लीज। तो डिफरेंस है ओपन सिस्टम और क्लोज सिस्टम में। Due to direct contact the air pick up moisture from the product. हाँ, ये हो जाता है कि अगर वो प्रोडक्ट डायरेक्ट कांटेक्ट में आएगा तो प्रोडक्ट का मॉइस्चर उठा लेगा, मॉइस्चर उठाएगा, उसके कारण होगा क्या, the moisture during the expansion may choke the valve. अगर वही वाली एयर जिसके अंदर हमने मॉइस्चर भर दिया है वो अगर दोबारा आएगा तो वो चौक कर सकता है। चौक करने का मतलब क्या है, मॉइस्चर जब लिक्विड बन जाएगा तो वहां पे जाके उसको जम सकता है, फंस सकता है, तो प्रॉब्लम आ सकती है। यहां पे there is no such risk, तो ऐसा कोई रिस्क नहीं है क्योंकि डायरेक्ट कॉन्टेक्ट नहीं है। Expansion can be carried only up to atmospheric pressure in the cold chamber, कि हम जो अब एक्सपेंशन करेंगे वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर तक कर सकते हैं, इससे ज्यादा नहीं करते हैं। डायरेक्ट हम एक्सपैंड करेंगे जब, मान लीजिए मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, यहाँ पे बताता हूँ। अब जो यहाँ पे ओपन वाला है ना, ये देखिए यहाँ पे एक्सपेंडर आएगा, एक्सपेंडर आएगा। अब अगर इसने एयर छोड़नी है तो वो ओपन एयर में छोड़ रहा है। ओपन एयर में हमारे पास एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ये कितना है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, और वो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो है वहां तक हम इसको लेके जा सकते हैं, उतने प्रेशर तक, इससे ज्यादा हम कर नहीं सकते, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम आ सकती है इसमें, इसमें there is no such restriction, ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे। Suction to compressor takes place at the atmospheric pressure. हाँ, अब जो एयर आपने हवा में खुली छोड़ दी, अब कंप्रेसर जो लेगा सक्शन के लिए वो भी एटमॉस्फेरिक प्रेशर ही मिलेगा उसे। यहां पे ऐसा कुछ नहीं है, suction to compression may take place at high pressure, तो हाई प्रेशर वाली एयर भी हम छोड़ सकते हैं, फायदा हमें। Size of compressor and expander can not be reduce, तो इसमें रिड्यूस नहीं किया जा सकता। Size of the compressor and expander can be reduce, तो इसमें रिड्यूस किया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं तो application of refrigeration system for the aircraft. तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, तो प्लीज थोड़ा थोड़ा लिखेंगे इसको। ओके, तो एप्लीकेशन क्या है Refrigeration System फॉर एयरक्राफ्ट। तो एयरक्राफ्ट में यार साफ सी बात है भाई, किसके लिए है, खाना पीने का सामान हो गया, कैबिन हो गया, क्रू हो गया, कितने लोग हैं, है ना, एयर होस्टेस हैं, पायलट है, ये सब के लिए फायदा है, खाने पीने का सामान, ठीक है, ये सब कुछ सबके लिए फायदा है। तो हम इसको थोड़ा सा लिख लेंगे। Okay, the invention of high speed passenger aircraft, jet fighter and missile necessitates uh, to introduce the compact and simple refrigerating system capable of high capacity with reduced payload. तो ये कह रहा है कि जैसे जैसे इन्वेंशन हुई, हाई हमारे पास अच्छे अच्छे विमान आने लग गए, लड़ाकू विमान आने लगे, अलग अलग आ गए, उसके कारण नेसेसिटी पैदा हुई कि क्या, कि हमें तो भाई सिंपल Refrigeration System को छोटा करना पड़ेगा और लोड भी कम होता, कि भाई लोड उठाना भी तो है जहाज ने, तो वो करना पड़ेगा। The refrigeration system required for an ordinary passenger aircraft is of 8 ton capacity. तो वो ये कह रहा है ऑर्डिनरी हमारे पास पैसेंजर एयरक्राफ्ट है उसमें 8 टन की कैपेसिटी आना चाहिए। That for jet fighter it is of 20 ton capacity. Jet fighter होते हैं, फाइटर विमान बहुत ज्यादा तेज चलते हैं, उनके लिए 20 टन की कैपेसिटी चाहिए। Therefore the power requirement for transporting the additional weight of the refrigeration system are also considered. तो हमें पावर रिक्वायरमेंट और उतनी ज्यादा चाहिए, बड़ा है भाई टनेज, आप खरीदने चले जाओ पता लग जाएगा, 1 टन का ऐसी, 1.5 टन, 2 टन का जान निकाल देते हैं, इतने में आपको रेट्स का फर्क पता लग जाएगा, हैवी हो जाते हैं पार्ट्स उनके, तो उसके कारण हमारे पास प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। और प्लस इसमें क्या होता है, to overcome The various source of heat load, external and internal, the air cycle system proves to be most efficient. तो इन सब के लिए एक्सटर्नल लोड आ रहा है। एक्सटर्नल लोड क्या है और इंटरनल लोड क्या है, दो तरह के लोड है, अभी हम पढ़ने वाले हैं। तो ये जो आते हैं लोड, उनकी कैपेसिटी के कारण हमें इसकी जरूरत पड़ी, एयर Refrigeration System की जरूरत पड़ी। तो सबसे पहले लिखिए बच्चा एक्सटर्नल, ये एक्चुअली मैंने आपको पहले ही समझा रखा है इसलिए आपको इजी लगेगा। एक्सटर्नल हीट सोर्स क्या है भाई, धूप आ रही है, ठीक है, धूप आ रही है, प्लस उसके ऊपर स्किन फ्रिक्शन है, स्किन फ्रिक्शन एयर जो जल्दी से स्पीड पे निकलेगी उसके कारण हीट होगी। तो high speed of aircraft through air due to skin friction causes the air compressed and heated up, thus adding heat load through the surface of the aeroplane to the cabin. तो स्किन जब आप भी यार चाहे तेज चल रहे हो ना, हाथ को बाहर निकालो, यहाँ पे पूरी स्पीड पे हाथ पे टच करेगी हवा, ज्यादा टच करती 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 इसको गर्म भी कर सकती है। तो वो अलग बात है कि हमारे पास जो आ, कम स्पीड होती है, इतनी ज़्यादा स्पीड नहीं एयरक्राफ्ट जितनी, जो स्किन फ्रिक्शन बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस कर सके, लेकिन हाँ एयरक्राफ्ट में ये प्रॉब्लम आती है। ओके, नेक्स्ट सोलर हीट, भाई इसने तो ढूंढ ही लेना है, और <laughs> जितना ऊपर जा रहे हो तो सन की हीट उतनी ज़्यादा आ रही है, तो वो तो धूप, धूप उसके कारण सोलर हीट के कारण गर्मी तो आएगी आएगी। Solar heat find its way to enter the passenger cabin through the area expose to the sun. इस तो धूप अगर है तो भाई अंदर तो घुसेगी, वो, वो तो अंदर घुसेगी, दम लगा लो, ठीक है। Next, the aeroplane always has to fly high up in the sky, ऊपर उड़ना होता है, where the atmospheric pressure decreases, तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर डिक्रीज करता है। This causes a breathing problem, तो ब्रीदिंग प्रॉब्लम आएगी भाई, ये सारा कुछ डिस्कस किया मैंने। Therefore, to maintain the required cabin pressure, the compressed air result in the increase of temperature. तो हमें जो compressed air देनी पड़ती है उसके कारण टेम्परेचर बढ़ता है उसका। तो ये सब कुछ होता है एक्सटर्नली। अब इंटरनली अगर देखें तो इंटरनली क्या है, इंटरनली सुन लो, इंसान खुद इतनी हीट पैदा कर रहा है, कितनी normal man when rest, rest पे हो, भाग नहीं रहा, gives out 400 kilo joule heat per hour, 400 kilo joule heat देता है एक बंदा एक घंटे में। आप खुद सोचो अब कितना क्या लगाना है, कैसे लगाना है, इसलिए हमें कैलकुलेशन करनी पड़ती है। Thus the heat given off by the pilot and the passenger is the source of internal heat. Passenger हो गया, पैसेंजर पायलट हो गए, ये सारे क्रू मेंबर हो गए, ये हीट पैदा कर रहे हैं लगातार। The engine parts during operation transmit a good amount of heat to the cabin by conduction, convection and radiation. तो इंजन के पार्ट्स जो हैं वो भी गर्मी पैदा कर रहे हैं। तो क्या कुछ है देखिए, the various electrical items, electronic equipment generates heat ये सब हीट पैदा कर रहे हैं। इवन, अ, आजकल तो ये भी है कि मोबाइल हीट इतनी पैदा कर रहे हैं, लैपटॉप हीट पैदा कर रहे हैं, ये सब इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स हैं जो हीट पैदा कर रहे हैं, तो वो भी ये हमारे पास इंटरनल सोर्स में आ जाएंगे। ओके, अब आते हैं हमारे मेन पार्ट पर जो हमने समझना है। ये है हमारे पास simple cooling system, simple cooling system, और बहुत ही सिंपल सा है, सिंपल सा, बिल्कुल सिंपल। आपको यार कुछ ऐसा था ही नहीं समझाने वाला, कुछ ऐसा था ही नहीं खतरनाक जो हमें समझ ना आए। ये डायग्राम लगता है ना कि यार पता नहीं क्या डायग्राम होगा, बिल्कुल बच्चों की तरह समझ आएगा, बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह आपको समझ आ जाएगा। देखो भाई, मैंने आपको क्या बोला कि हमें तो भाई साहब चाहिए, हमें तो क्या चाहिए, एयर चाहिए, एयर चाहिए, और वो कैबिन में चाहिए हाई प्रेशर पे, मतलब हाई प्रेशर ना, हमें सांस लेने वाला प्रेशर जो हो, क्योंकि हम हवा में उड़ रहे हैं तो भाई लो प्रेशर है। हमें क्या करना पड़ेगा, एयर जब एंटर करेगी, मैंने आपको बोला था स्टार्टिंग में, तो वो कंप्रेसर के थ्रू एंटर करेगी। अब यहां पे जो है ना, यहां पे एरिया जो होता है कुछ इस तरह से होता है, कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। तो मैं यहां पे इस तरह से बनाता हूं, थोड़ा सा पीछे करना पड़ेगा इसको, ठीक है, थोड़ा सा पीछे करके दिखाता हूं, सॉरी, यहां पे क्लियर ऑल कर देते हैं, ओके। तो यहां पे देखना, यहां पे होता है, ये हमारे पास एरिया होता है, ये होता है डिफ्यूजर। ये क्या होता है, डिफ्यूजर। और ये डिफ्यूजर क्या है कि नोजल के उल्टा है। नोजल क्या करती है हमारे पास, यहां पे जब एरिया कम होता है तो ये वेलोसिटी हमारे पास इंक्रीज कर देती है और प्रेशर डिक्रीज कर देती है। ये डिफ्यूजर उल्टा होता है तो हमारे पास इस तरह से खुल जाएगा, इसका मुंह उल्टा हो जाएगा, यहां पे वेलोसिटी कम हो जाएगी और प्रेशर बढ़ जाएगा। हम यहां पे डिफ्यूजर लगा देते हैं। अब जब डिफ्यूजर लगेगा हमारे पास तो यहां पे रैम हो जाएगी एयर, रैम्ड हो जाएगी एयर, तो उसके कारण हमारे पास प्रेशर बढ़ेगा, वेलोसिटी कम हो जाएगी। हमने वेलोसिटी कम करनी है तो भाई जहाज पे जब एयर ट्राई करेगी बहुत ज्यादा स्पीड पे करेगी, हम उसका उसी वेलोसिटी को प्रेशर में बदल लेंगे, तो उसको कहेंगे हम रैम्ड एयर, रैम्ड एयर। अब जो रैम्ड एयर है ना वो एंटर करेगी जब यहां से, तो हम उस रैम्ड एयर को यहां से एक भाई ये यहां से एक लीक कर लेंगे हवा को, यहां से आ जा मेरे भाई, यहां से आ जा, और बाकी जो हवा है हम यहां से निकाल देंगे। ये हिस्सा जो है मेरे भाई, ये है हमारे पास जेट इंजन का हिस्सा है, ये जेट इंजन का हिस्सा है, ठीक है। मैंने आपको जेट इंजन का पहले बोला था कि भाई जेट जो होते हैं वो उसका थोड़ा पढ़ लेना, ठीक है। तो कंप्रेसर होता है, टरबाइन होती है, कंबस्टन चैम्बर होता है हमारे पास। ये इंजन का हिस्सा है, लेकिन हमने इसको भी यहां पे फायदा में, फायदे में लिया। कहां लिया है?
जब एयर यहां पे आएगी तो कंप्रेसर चलेगा, कंप्रेसर से कंप्रेस होगी। अब जब कंप्रेसर से कंप्रेस होगी ना एयर, तो वो कंप्रेस्ड एयर अब कंप्रेस हो चुकी है, यहां से निकलेगी। इसका कलर कुछ और ले लें ताकि आपको दिखे, ठीक है। यहां से आ जाते हैं, यहां से आ जाते हैं, तो ये कंप्रेस होगी एयर। कंप्रेस्ड एयर को पाइप के थ्रू यहां से यहां निकालेंगे। जानी एयर यहां भी है, कुछ हिस्सा यहां निकाल देंगे। ये हमारा इंजन का हिस्सा है, ये हम यहां से निकालेंगे, इसमें पाइप में से जाएगा, पाइप में से निकलता हुआ जाएगा। क्यों? अब ये देखिए कंप्रेसर जब कंप्रेस कर देगा तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा, प्रेशर बढ़ेगा ऑब्वियस, लेकिन टेम्परेचर बढ़ेगा। अब उसका टेम्परेचर डाउन करने के लिए हम इस पाइप में से निकाल रहे हैं ना इसको, ऊपर से जो एयर आ रही है ना वो इसके साथ पाइप के साथ कांटेक्ट में आएगी। अब जो ऊपर से एयर आ रही है, ऊपर से एयर कौन सी आ रही है, ये वाली देखें तो हमारे पास ये वाली एयर, ये वाली एयर आ रही है, ये पाइप के साथ टच में आएगी, टच में आके इसकी हीट ले लेगी, हीट लेकर नीचे निकल जाएगी और इसको क्या कर देगी, ठंडा कर देगी। ये अब एयर क्या हो रखी है, ठंडी हो रखी है एयर। ये ठंडी एयर हमारे पास यहां से जाएगी और इस ठंडी एयर को और ज्यादा ठंडा करने के लिए हम यहां से एक कूलिंग टरबाइन में डालेंगे। कूलिंग टरबाइन में क्या है कि हम इसको और ज्यादा कूल कर सकते हैं, एक्सपैंड कर सकते हैं और हम इसको कूल कर सकते हैं। जब ये चलेगा तो ये ठंडा हो जाएगा और ज्यादा टेम्परेचर डाउन हो जाएगा, तब जाकर इसको कैबिन के अंदर देंगे लोगों को, लो मेरे भाई सांस लो, ठंडी ठंडी सांस लो, फिर आपको मजा आता है कि ठंडी हवा आ गई। बात समझाई? अब ये टरबाइन चलती है, इसके साथ हम एग्जॉस्ट फैन चला देते हैं और ये एग्जॉस्ट फैन जो है, जो ऊपर से एयर आ रही थी उसको बाहर निकाल के बाहर फेंक देता है, जाने दे बाहर, कोई बात नहीं। कितनी सिंपल सी बात थी। एयर आई, कंप्रेस हुई, हमारे पास तो गर्म है, हमने ये ले ली। मेरे भाई आपका क्या लगा, आपने कोई कंप्रेसर यूज किया इसके लिए, इसके लिए स्पेशल यूज किया? नहीं, कोई नहीं यूज किया। कोई बिजली यूज की? कुछ नहीं यूज किया। आपके पास ये, अगर ये नहीं है, मान लो मैं कहता हूं ये नहीं है, तो ये तो लगाना ही पड़ेगा। इंजन, मान लीजिए आपने बंदा नहीं भेजने, इंजन अपने मतलब जहाज अपने आप चलेगा, उसमें बंदे नहीं बैठेंगे। हमें मान लीजिए कि इसकी Refrigeration System की जरूरत नहीं है, ठंडी हवा की जरूरत नहीं है, ऑटो पायलट है, आराम से अपने आप उड़ेगा, अपने आप आ जाएगा। तो भाई ये उड़ा सकते हैं हम इसमें से, ये नहीं उड़ सकता, ये तो आएगा ही। ये है तो इसमें से थोड़ा सा फायदा ही ले रहे हैं इसका। हाँ ऑब्वियसली इसके ऊपर प्रेशर पड़ेगा, लेकिन अलग से सिस्टम है नहीं है।
अलग से नहीं है कोई हमारे पास यहाँ पे कंप्रेसर बड़ा लगाना पड़ा, नहीं लगाना पड़ा। तो इसलिए बोल रहे थे हमारे पास कि हमें इसका फायदा है, हमें इसका फायदा इसलिए ये फायदा है कि हवा तो है, इसको सिर्फ ठंडा करना था। तो ये सिस्टम सिंपल सा, आई होप कि ये चीज आपको क्लियर होगी होगी। सिंपल सा सिस्टम है, इसीलिए नाम क्या है, simple cooling system, simple cooling system. और इसके लिए हवा बना होता है, मेरे भाई पता नहीं क्या आ गया, डायग्राम बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा डायग्राम है, है कुछ भी नहीं डायग्राम में, लेकिन हमारे लिए बहुत ज्यादा हमें हाँ होता है। और ये जो जेट इंजन है, ये सिंपल सी बात है कि कंप्रेसर होता है, कंप्रेसर जब घूमेगा तो ये शाफ्ट घूमेगी, शाफ्ट घूमेगी तो टरबाइन भी घूमेगी, कंप्रेस एयर जो है वो यहां से निकलेगी और यहाँ पे कंबस्टन चैम्बर होता है, यहाँ पे हमारे पास फ्यूल भी आता है और एयर भी आती है। कंबस्टन चैम्बर में हमारे पास यहाँ पे फ्यूल आएगा, जैसे इंजन होता है ना हमारे पास फोर स्ट्रोक पेट्रोल इंजन की तरह, यहाँ से पेट्रोल का छिड़काव किया जाएगा इंजेक्टर की तरह, इंजेक्टर है जैसे डीजल इंजन की बात कर रहे हैं, तो इंजेक्टर की तरह हमारे पास इंजेक्ट करेंगे। आजकल तो पेट्रोल वाले भी आते हैं इंजेक्टर वाले, तो यहाँ पे एयर कंप्रेस्ड एयर आएगी तो ज्वलन प्रक्रिया होगी और ये ज्वलन प्रक्रिया ढा करके इसको यहाँ से धुआं देगी और टरबाइन को चलाएगी, और यही टरबाइन कंप्रेसर को चला देगी, टरबाइन कंप्रेसर को चला देगी, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो ये जब चलेगा हमारे पास तो उसके बाद एक गर्म हवा, हवा जो निकलती है वहां से, उसको हम थ्रू जेट इंजन के थ्रू निकालते हैं और जहाज आगे जाता है। बहुत ज्यादा इसके ऊपर फोकस नहीं कर रहा मैं, मैं सिर्फ आपको सिर्फ ये बता रहा हूं कि ये है क्या, ठीक है, आपको समझ आ गया होगा आई होप। तो इनका इंजन का फायदा उठा के हमने कूलिंग ले ली, इसलिए इसको क्या कहते हैं, सिंपल Cooling System. और इसमें अगर देखेंगे हम तो वही सारी की सारी थ्योरी वही है, ठीक है। इसमें बस ये चार्ट है जो समझाना है मैंने, बाकी थ्योरी वही की वही है, उसमें कोई टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। ओके, बात समझ आई आपको? अब समझते हैं हम इसका टीएस डायग्राम, जो हमारे पास टीएस डायग्राम है वो समझना है। तो उसके लिए हमारे पास सिंपल सी बात, हमारे पास दोबारा एक बार छोटा सा बना दूं मैं आपको ताकि आपको समझ आ जाएगा टीएस डायग्राम हमारे पास किस तरह से है। इसके लिए हमारे पास दो लाइंस चाहिए हमें, तो इसके लिए हम दो लाइंस ले लेंगे। एक हमारे पास यहाँ पे टी और यहाँ पे एस आ जाएगा, एस आ जाएगा, ओके। और इसमें हमारे पास टी एस डायग्राम में हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, टी और यहाँ पे एस आ जाएगा हमारे पास, एस एंट्रोपी, टेम्परेचर और एंट्रोपी के बीच में हमारे पास। इसमें हमारे पास जो देखिए प्रेशर वाली लाइंस है ना, वो इंक्लाइंड होगी, यहाँ पे इंक्लाइंड लाइंस होगी, इस तरह से, इस तरह से होगी, ये अलग लाइन पहले ही बना रहा हूं मैं, इसके लिए कारण क्या है कि हमारे पास अलग अलग प्रेशर होते हैं। हमारे पास क्या हो रहा था कि सबसे पहले यहां पे मैं बना देता हूं, यहां पे सबसे पहले हमारे पास रैमिंग एक्शन हो रहा था। क्या हो रहा था? रैमिंग एक्शन हो रहा था। यहां पे एम्बिएंट एयर आ रही थी। एम्बिएंट एयर का मतलब ओपन एयर बाहर से आ रही थी, एम्बिएंट एयर आ रही थी, और ये एयर का प्रेशर अपना था, जो भी एयर का प्रेशर होगा वहां पे। तो सबसे पहले लाइन जो आती है वो आती है एम्बिएंट एयर प्रेशर की। एम्बिएंट, अगर कोई स्पेलिंग मिस्टेक हो तो देख लेना यार, ठीक है। एम्बिएंट एयर प्रेशर यहां पे होगा। इससे ज्यादा थोड़ा ऊपर प्रेशर हम रखेंगे, वो रखेंगे हमारे पास यहां पे कैबिन का प्रेशर। कैबिन में थोड़ा सा हाई प्रेशर होगा, जो हम, क्योंकि हम इतने प्रेशर वाली एयर तो दे नहीं सकते लोगों को, तो इसलिए हमारे पास कैबिन का प्रेशर जो होगा थोड़ा सा हाई होगा, इससे ज्यादा होगा। इसके बाद हम क्या कर देते हैं, इस एयर को रैम, यहां पे देखिए ये आ गई एयर। इसके बाद हमारे पास क्या है, यहां पे रैम हो चुकी है एयर, रैम हो चुकी है, रैम्ड एयर है, रैम्ड एयर मतलब हमारे पास रैमिंग एक्शन हो चुका है यहाँ पे। इसके लिए तीसरा जो होगा वो होगा rammed, rammed air, rammed air. Okay, बात समझ आ गई? रैम्ड एयर हमारे पास ये प्रेशर होगा, क्योंकि हमने थोड़ा सा प्रेशर उसका हाई कर देना है। इसके बाद एयर जहां जाती है वो कहां जाती है भाई साहब, एयर में वहां जाती है कंप्रेसर के अंदर, कंप्रेसर के अंदर। तो कंप्रेसर के अंदर जाती है तो कंप्रेस एक्चुअल में अब होगी, एक्चुअल में अब होगी, और वो कंप्रेस्ड एयर हम यूज करते हैं। तो ये जो लाइन है हमारे पास कंप्रेसर वाली, तो हम क्या करेंगे, यहां पे ये वाली लाइन थोड़ी और ऊपर बना लेते हैं, ठीक है, ये थोड़ा सा और ऊपर बना लेते हैं। कहाँ गया इरेजर, ये रहा। ओके, तो ये हम थोड़ी सी और ऊपर बना लेते हैं ताकि आपको बात समझ आए कि इसका हाई प्रेशर है थोड़ा सा, इसका थोड़ा हाई प्रेशर है, ये रहा। तो ये एक्चुअल है कंप्रेस्ड एयर, कंप्रेस्ड एयर ये है एक्चुअल में, कंप्रेस्ड एयर ये है एक्चुअल में, बात समझ आई? ये लाइन है कंप्रेस्ड एयर की। तो अब स्टार्ट होता है काम। पहले हमारे पास क्या है, लाइन है हमारे पास वन से, वन से स्टार्ट की, मान लीजिए वन से, वन पॉइंट से स्टार्ट की एम्बिएंट एयर से। उसके बाद हम इसको कम रैम करते हैं, रैम करेंगे तो रैमिंग एक्शन होगा, उसके कारण क्या होगा, प्रेशर राइज होगा। उसके कारण क्या होगा हमारे पास, प्रेशर राइज होगा, और वो प्रेशर बढ़ जाएगा, टू पॉइंट तक आ जाएगा, टू पॉइंट तक आ जाएगा। तो मैं इसको लिख देता हूं कि ये टू पॉइंट है हमारे पास, सॉरी ये इसको सिलेक्ट कर लें, टू पॉइंट है हमारे पास ये वाला। तो ये हमारे पास क्या हुआ, रैमिंग एक्शन। अब प्रेशर बढ़ना है, अब जब प्रेशर बढ़ेगा तो हमारे पास किस तरह से आ जाएगा, ये अब और ज्यादा ऊपर चला जाएगा, ये और ज्यादा ऊपर चला गया, ठीक है। तो अब ये लाइन जो है वो कहां तक पहुंच गई, यहां तक पहुंच गई है। और इसका नाम जो है हम क्या कर देंगे, इसका नाम थ्री रख देंगे कि ये थ्री पॉइंट है। अब प्रेशर हमारा एक्चुअल में इंक्रीज हो गया। इसके बाद हम क्या करते हैं, इसके बाद हम इसको पाइप में से निकालते हैं, पाइप में से निकालते हैं, और इस पाइप में से जब निकालेंगे तो हम इसके ऊपर रैम्ड एयर डालेंगे, इसके ऊपर रैम्ड एयर डालेंगे, और जो रैम्ड एयर है हमारे पास वो इसको ठंडा करेगी, ठंडा करेगी ना रैमिंग एयर वाली, तो अपनी जो हमें एयर चाहिए उसको ठंडा करेगी, उसको ठंडा करेगी तो मेरे भाई ये वाला टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज कर देगा इस लाइन के ऊपर। मतलब हम इसका प्रेशर वही रख रहे हैं, हम दिखा रहे हैं कि प्रेशर नहीं डिक्रीज हुआ, हमारे पास टेम्परेचर डिक्रीज हुआ है। तो ये फोर पॉइंट बन जाएगा, तो हमारे पास ये लाइन जो है वो कुछ इस तरह से इस तरह से जाएगी और इसका प्रेशर जो है वही रहेगा, लेकिन टेम्परेचर डिक्रीज कर जाएगा। अब जो नंबर पॉइंट बन गया वो बन गया चार, ये बन गया। भाई बात समझ आई है, बात समझ आई। अब हम क्या कर देंगे, इसको और ज़्यादा कूल करेंगे और इसको टेम्परेचर डाउन करेंगे और ज़्यादा, और इसका प्रेशर भी लो करेंगे। कहाँ पे, कूलिंग टरबाइन में। तो हमारे पास कहाँ जाएगी ये एयर, कूलिंग टरबाइन में। तो कूलिंग टरबाइन में यहाँ पे एंटर करेगी और कूलिंग टरबाइन में हमारे पास क्या होगा, टेम्परेचर और प्रेशर दोनों डाउन आ जाएंगे। तो हम क्या करेंगे, इसको और ज़्यादा नीचे लाएंगे और यहाँ तक ले आएंगे कैबिन प्रेशर तक। कैबिन प्रेशर तक इसलिए क्योंकि हमें कैबिन में देनी है हवा। तो अब ये पांच पॉइंट बन गया। इसके बाद हमारे पास क्या होगा कि हम इसको कैबिन में हवा देनी है हमने, इसलिए ये हीट उठाएगी, कैबिन से हीट उठाएगी और ये छह पॉइंट तक चलेगा, टेम्परेचर थोड़ा राइज कर जाएगा, छह पॉइंट तक चला जाएगा। बात समझ आई सर जी, बात समझ आई कि नहीं? अब ये पांच से छह क्या है कि कैबिन में एंटर कर गया और लोगों की हीट, वहां के जो भी हाल था, जो भी बुरा हाल था, वो सारी हीट उठा ली। अब ये पांच से छह ये चीज है, ये चीज हमें समझ आनी चाहिए। अब देखिए, अब हम निकालेंगे इसका सीओपी। सीओपी तो मैं इसको थोड़ा सा छोटा करना चाहता हूं, तो मैं इसको थोड़ा सा रब कर लूं मेरे भाई, इसको रब कर लूं ना, इसको रब कर लेते हैं ताकि हमें बाकी चीज के लिए फायदा मिल सके। ध्यान से करना पड़ता है, ऊपर वाली चीजें भी उड़ जाती हैं। ओके, तो हमारे पास यहाँ पे इसको सिलेक्ट करके और थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं भाई साहब को कि नहीं हमें तो छोटा चाहिए ये, ठीक है, ओके।
ये आ गया, इसको हम साइड में रख लेंगे, ज़्यादा जूम हो रहा है ना, ये इधर ठीक है, इसको यहाँ रख लेते हैं। अब देखिए सीओपी निकालना चाहते हैं हम, तो जब सीओपी निकालना चाहेंगे हमारे पास, तो सीओपी के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं सीओपी निकालना चाहता हूं, तो सीओपी क्या होगी हमारे पास, सीओपी होगी कि हीट एक्सट्रैक्टेड कितनी हुई, हीट एक्सट्रैक्ट कितनी की आपने, एक्सट्रैक्ट कितनी की और एक्सट्रैक्ट, और हमने क्या किया, work done by the compressor, work done by compressor, compressor ने कितना वर्क डन किया, कंप्रेसर ने कितना वर्क डन किया। ये हमारे पास हीट एक्सट्रैक्टेड और work done by the compressor कहां से निकल सकता है, ये देखिए ये है हीट एक्सट्रैक्टेड और work done by the compressor है टू से थ्री। तो हम क्या कर सकते हैं इसको, सिंपल सी बात कि हमारे पास हीट एक्सट्रैक्ट कितना है, पांच से छह है, तो C P T six T six minus T five, T five मैं क्या लिख रहा हूं, सिक्स है, वो सिक्स है, T six minus T five, okay. और ये मेरे पास वर्क डन बाय कंप्रेसर ये है, तो C P T three minus T two ये हमारे पास आ जाएगा। सी पी से सी पी कैंसिल कर दो भाई, T six minus T five upon T three minus T two, बस ये हमारे पास सी ओ पी का फॉर्मूला आ जाएगा। आई होप कि ये चीज आपको क्लियर होगी होगी। ओके, तो ये था हमारे पास simple cooling system. Next topic में चलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।